नमस्कार दोस्तों, मैं ANISH VERMA आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको जौनपुर का प्रसिद्ध किला शाही किला दिखाने वाला हूं। अभी हम गोमती तट पर बने लोकबंधु राजनारायण सद्भावना सेतु पर चल रहे हैं। यहां से आपको शाही पुल भी देखने को मिलेगा, उसकी भी वीडियो जल्द ही आने वाली है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जौनपुर शहर की स्थापना चौदहवीं शताब्दी में फिरोज शाह तुगलक ने अपने चचेरे भाई मोहम्मद बिन तुगलक की याद में की थी, जिसका वास्तविक नाम जौना खां था। इसी कारण इस शहर का नाम जौनपुर रखा गया। तेरह सौ चौरानवे के आसपास मलिक सरवर ने जौनपुर को सरकी साम्राज्य के रूप में स्थापित किया। सरकी शासक कला प्रेमी थे। उनके काल में यहाँ अनेक मकबरे, मस्जिदों और मदरसों का निर्माण किया गया। यह शहर मुस्लिम संस्कृति और शिक्षा के केंद्र के रूप में जाना जाता है। जौनपुर का पुराना नाम देवनगरी था, जिसे सरकी शासकों ने जौनपुर में परिवर्तित कर दिया। अपनी देवस्थलियों और शिक्षा के लिए जाना जाता था, जिसे सरकी शासकों ने परिवर्तित कर दिया। देवनगरी नाम का उल्लेख शिव पुराण में भी था। इसका प्रमाण परशुराम द्वारा किए गए महायज्ञ, जो कि जमैथा देवनगरी में था। जैसे ही सड़क से आप आगे बढ़ते चले जाएंगे, दाहिने तरफ आपको किले की ऊंची-ऊंची दीवारें देखने को मिलेंगी। दोस्तों, मैं पहली बार इस किले का भ्रमण करने आया हूँ। वाराणसी से इस किले की दूरी लगभग सतहत्तर किलोमीटर है। दोस्तों, अगर आप जौनपुर के रहने वाले हो या फिर शाही किला कभी घूमे हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। दोस्तों, इस चैनल पे आपको जल्द ही जौनपुर शहर के नज़ारे और माँ शीतला महारानी चौकिया का भी वीडियो देखने को मिलेगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दाहिने तरफ जैसे ही आप बढ़ेंगे आपको किले का मुख्य द्वार देखने को मिलेगा। यह किला आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में है। यहीं से सीधे जो गली देख रहे हैं, यहीं पर आगे पार्किंग की व्यवस्था की गई है, जहां पर बाइक का पार्किंग शुल्क दस रुपये रखा गया है। दोस्तों, इस किले में प्रवेश करने हेतु आपको मास्क पहनना आवश्यक है। सामने देख सकते हैं एक व्यक्ति मास्क बेच रहे हैं, जिसका मूल्य पाँच रुपये रखे हैं। इस किले के मुख्य द्वार का रास्ता देख सकते हैं, बाहर का नज़ारा कैसा है। यहाँ पर आपको खाने पीने की कई सारी वस्तुएं मिल जाएंगे, लेकिन अंदर खाने पीने की वस्तुएं ले जाना प्रतिबंधित है। सामने आप देख सकते हैं यह मुख्य प्रवेश द्वार है, यहीं से आपको अंदर प्रवेश करना है। दाहिने तरफ टिकट काउंटर बनाया गया था, लेकिन कोरोना काल के वजह से उसे ऑनलाइन कर दिया गया है।
देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है कि शाही किला के अंदर पन्नी, कागज़, खाने की सामग्री ले जाना मना है और उसका जुर्माना पाँच सौ रुपये रखा गया है। यहाँ पर आप पेटीएम या फिर ऑनलाइन पेमेंट करके अंदर जाने के लिए टिकट खरीद सकते हैं। ऑनलाइन पेमेंट होने की वजह से बीस रुपये लग रहा है, नहीं तो इसका मुख्य शुल्क पच्चीस रुपये है जो कि नगद है, और विदेशियों के लिए यह तीन सौ रुपये रखा गया है। चलिए इस किले के बारे में आपको जानकारी देते हैं। इस किले का निर्माण फिरोज शाह तुगलक ने जौनपुर आबाद करने के बाद किया था। इसमें अलग-अलग काल में परिवर्तन किए जाते रहे, इसलिए इसका मूल आकार अब समझ में नहीं आता है, लेकिन आज भी यह किला बहुत ही भव्य और अच्छी हालत में है। सरकी बादशाहों ने किले के अंदर मिस्री ढंग की एक मस्जिद और तुर्की स्नानगृह का निर्माण करवाया। सिकंदर लोदी ने इस किले को बहुत नुकसान पहुंचाया, लेकिन हुमायूं बादशाह ने इसकी मरम्मत बाबा जलियर बेग ने करवाई। इस किले में अकबर बादशाह अक्सर आया करता था और राजगद्दी पे बैठता था। जौनपुर के प्रबंधक मुनीम खान खाना ने नए सिरे से इसको बनवाया। जैसे ही आप अंदर प्रवेश करेंगे आपको आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक बोर्ड देखने को मिलेगा। यहाँ पर लिखा है इसका नाम जौनपुर शाही किला। जौनपुर के भव्य शाही किले का निर्माण फिरोज शाह ने तेरह सौ बासठ में कराया था और इसका इस्तेमाल केवल शाही फौज के लिए किया जाता था। इसके सामने शानदार फाटक को मुनीम खान ने सुरक्षा की दृष्टि से बनवाया था तथा इसे नीले एवं पीले पत्थरों से सजाया था। अठारह सौ सत्तावन की आज़ादी की लड़ाई का जौनपुर से पहला क्रांतिकारी थे राजा इदारत जहां, जो अठारह सौ सत्तावन में जौनपुर, आजमगढ़, बनारस, बलिया तथा मिर्जापुर के प्रबंधक थे। जब अंग्रेजों ने राजा इदारत जहां से मालगुजारी मांगी तो उन्होंने देने से इनकार कर दिया और कहा, हमने दिल्ली के बादशाह बहादुर शाह जफर को बादशाह स्वीकार कर लिया है और उन्हें ही मालगुजारी दी जाएगी। इस अस्वीकृति पर अंग्रेजों ने जौनपुर के शाही किले पे, जो राजा इदारत जहां की सत्ता का केंद्र था, उस पर हमला कर दिया। राजा इदारत जहां उस समय चेहल्लुम के सिलसिले में मुबारकपुर गए हुए थे, लेकिन दीवान महताब राय से अंग्रेजी फौज का सामना हो गया, जो बहुत बहादुरी से लड़े लेकिन बाद में कैद कर लिए गए। इस झड़प में बहुत से लोग शहीद हुए, जिनकी कब्रें आज भी किले में मिलती हैं। आप जैसे ही किले में दाखिल होते हैं तो आपको बाएं तरफ किले के ऊपर पत्थरों के बीच बनी एक कब्र दिखाई देती है, जिस पे हरे रंग की चादर चढ़ी रहती है। जब भी आप किसी से पूछो तो वो आपको यही बताएगा कि कोई बाबा या सूफी की मज़ार है।
ये कब्र जिसे आज दरबार शहीद के नाम से जाना जाता है, इनका नाम मेहंदी जहाँ था और इनका संबंध राजा इदारत जहाँ के परिवार से था, जो इसी किले की फ़ौज के कमांडर इन चीफ थे। अंग्रेज़ों के हमले में जब ये दोनों कमांडर शहीद हो गए तो लोगों ने इन्हें कब्रिस्तान में ले जाने की कोशिश की, लेकिन इनको हटा नहीं सके और मजबूर होके किले के उसी हिस्से में दफन किया जहां ये शहीद हुए थे। दूसरी कब्र जो किले के अंदरूनी हिस्से में मस्जिद के दाएं सामने की ओर बनी है, सफदर जहां की है, जिनका रिश्ता भी राजा इदारत जहां के परिवार से था। वो भी फौज के कमांडर थे। देख सकते हैं यहाँ पर अभी मरम्मत का काम काफ़ी तेज़ी से चल रहा है, जिसमें सुर्खी चुनने का उपयोग किया जा रहा है ताकि पुरानी जो विरासत हो वो वापस आ सके। और यहाँ पर पेड़ पौधे का गार्डनिंग का काम काफ़ी अच्छा किया गया है, जिससे ये हरा भरा दिखता है। और इस गार्डन पे चलने के लिए मना किया गया है, आपको चलने के लिए देख सकते हैं एक पाथवे बनाया गया है जो कि काफ़ी पुराना लग रहा है। और सामने जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं, इसका नाम तुर्की हमाम है, जो कि पुराने ज़माने में इसका उपयोग स्नान करने के लिए किया जाता था। फ़िलहाल कोरोना काल के वजह से इसका गेट बंद है, इसलिए अंदर प्रवेश करना मना किया गया है। देख सकते हैं यहाँ की जो पाथवे है वो धंस गया है, क्योंकि लोग यहाँ पर चार पहिया गाड़ियाँ तक लेके आ जाते हैं, जिसकी वजह से यह धंस गया है। जैसे ही आप पुल से आगे बढ़ेंगे, आपको यह किला देखने में काफ़ी भव्य लगेगा, मानो कि किसी टीले पे बनाया गया है। और यहाँ से आपको जौनपुर शहर का नज़ारा काफ़ी खूबसूरत देखने को मिलता है। यहीं से आप गोमती नदी देख सकते हैं। गोमती नदी लखनऊ होते हुए, जौनपुर होते हुए वाराणसी के मार्कंडेय महादेव मंदिर के पास मिलता है। आपको बता दें कि गोमती गंगा का जहां संगम होता है, फिलहाल इस समय वहां पर घाटों का निर्माण किया जा रहा है। उसकी भी वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगी। देख सकते हैं ये बारादरी है जो कि शाही किले का एक भाग है और इस पर चढ़ना और तोड़ना फोड़ना मना किया गया है, क्योंकि कुछ लोग देखते हैं इस पर अपने और अपने प्रेमिका का नाम लिख देते हैं, जो कि काफ़ी गलत है। ऐसा गंदगी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये ऐतिहासिक विरासत है और इसे संजोए रखना हमारा फ़र्ज़ है। यहाँ से गोमती नदी और जौनपुर शहर का नज़ारा देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। इस समय यहाँ पर देख सकते हैं कई सारे मजदूर इसकी दीवारों को मजबूत करने का काम कर रहे हैं, जो कि लॉकडाउन से ही चल रहा है, अभी भी काम लगा हुआ है। इस किले के देखभाल के लिए कई सारे कर्मचारी लगे हुए हैं और सिक्योरिटी गार्ड भी हमेशा घूमते टहलते रहते हैं, ताकि यहाँ की चीज़ों को कोई भी नुकसान न पहुँचाया जा सके।
जैसे ही यहाँ से कुछ दूरी आप आगे बढ़ेंगे, बाएं तरफ आपको कई सारे मजदूर देखने को मिलेंगे। इसलिए सुरक्षा हेतु देख सकते हैं यहाँ पर बांस बल्ली लगाया गया है, क्योंकि यहाँ पर निर्माण कार्य चल रहा है। और यहाँ से आप देख सकते हैं सामने पुल का नज़ारा। इसी पुल के माध्यम से हम यहाँ पर आए हैं। उस पुल का नाम सद्भावना सेतु है। देख सकते हैं यहाँ की दीवारें भी काफ़ी ऊंची है और इस ऊंचाई से नज़ारा देखना काफ़ी खूबसूरत होता है। दोस्तों, इस किले में आने का मेरा एकमात्र उद्देश्य यह था कि मैं आपको इस शाही किले के बारे में कुछ जानकारी दे सकूं और यहाँ घुमा सकूं आपको, ताकि आप घर बैठे ही इस किले के बारे में जानकारी ले सकें, क्योंकि जौनपुर में यह किला काफ़ी फेमस है। बाएं तरफ आप देख सकते हैं यहाँ पर दो ईंटे का टब बनाया गया है, जिसमें सुर्खी और चूना अलग-अलग घोला गया है, ताकि इसका उपयोग यहाँ के किले की मरम्मत में किया जा सके। देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ के निवासी भी घूमने टहलने यहाँ पर आते हैं और यहाँ का नज़ारा लेते हैं, जो कि काफ़ी खूबसूरत होता है। दोस्तों, यहाँ के चारदीवारी से आप देख सकते हैं आपको सद्भावना सेतु और शाही पुल दोनों देखने को मिलता है, जो कि रात के समय में एक अलग ही नज़ारा होता है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार, जय हिंद, हर हर महादेव।